तो सदगुरु कबीर कहते हैं कि जिस स्त्री के मोह में पुरुष जीवन पर्यंत पड़ा रहता है, होता क्या है? तिही कारण नर शीस जो देही, अंत समय सो नाही सनेही। निज स्वार्थ कहें रोदन करई, तुरत ही न हरे को चित धरई। ध्यान दीजिएगा, इस बात को वैसे प्राय सभी को पता है, किंतु सत्य बात है, इसलिए इसको ठीक से समझकर धारण करना चाहिए। जिस स्त्री से पुरुष अपने आप से भी ज्यादा जीवन पर्यंत प्यार करता रहता है, मोह करता रहता है, तो वो अंत समय में उसका साथ छोड़ देती है, वो उससे फिर स्नेह तोड़ देती है, जिसके कारण कई बार व्यक्ति स्त्री के कारण अपना सिर तक कटा देता है, अपने आप को झोंक देता है, लोक लाज को भी भूलकर। किंतु वही स्त्री जब उस पुरुष का देहांत हो जाता है तो वो इससे स्नेह तोड़ लेती है। क्या करती है कि अपने स्वार्थ के कारण दुनिया को दिखाने के लिए वो रोती है, रुदन करती है, खूब जोर जोर से चीखती है, चिल्लाती है, रोती है, बड़ी दयनीय दशा बनाती है। किंतु वो ज्यादा समय नहीं, कुछ ही समय के पश्चात प्राय होता है कि तेरहवीं हो जाने के पश्चात वो उस घर से, जिस घर में उसका पुरुष उसे विवाह करके लाया था, उस घर को छोड़ देती है और अपने परिवार में चली जाती है जहां पर उसका पीहर है, और अपने पीहर में जाकर मिल जाती है और वहीं पर बैठ जाती है और फिर अपने उस पुरुष को वो भूल जाती है, अपना जीवन अलग प्रकार से व्यतीत करना शुरू कर देती है। तो साहिब कहते हैं कि ये स्थिति है मोह में पड़ने की। आगे वो समझाते हुए कहते हैं, सुत परिजन धन सपन सनेही, सत्य नाम गहो निज मति एही। निज तनु सम प्रिय और न आना, सो तन संग न चलत निदाना। तो साहिब कहते हैं, हे धर्मदास, सुत, पुत्र, परिजन, परिवार के लोग, धन, जितनी भी धन, संपत्ति, जमीन आदि जो भी है, वे सब सपन स्नेही हैं, अर्थात सपनों में प्यार करने वाले हैं। जिस प्रकार सपनों में स्नेह हो जाता है और आंख खुलने के बाद टूट जाता है, वैसे ही इन सब का स्नेह इसी प्रकार का है। वे सपन स्नेही हैं, यथार्थ स्नेही नहीं है। यथार्थ हो भी नहीं सकते। यथार्थ तो केवल अपना होता है, जो अपने से कभी अलग नहीं होता है। किंतु जो मिले हुए हैं उनको तो छूटना है। तो ये सब जितने भी संबंध हैं परिवार के, वे पुत्र का हो या स्त्री का हो या अपने परिवार के लोगों का हो, धन संपत्ति आदि का हो, ये स्वप्न स्नेही है। इनका स्वप्न का समान स्नेह है। तो फिर इनको छोड़ो, इनकी आसक्ति छोड़ो। संसार में रहना है, छोड़कर कहीं भागा नहीं जा सकता, लेकिन इनकी मोह, इनकी आसक्ति का त्याग कर दो। तो करना क्या चाहिए? तो साहिब कहते हैं, बड़ी सार बात कहते हैं कि सत्य नाम गहु निज मति एही। मेरी जो मति है, सत्य नाम ग्रहण करो, निज मति एही, मेरी मति यही है। साहिब कहते हैं मेरी जो सन्मति है, साहिब की मति क्या? साहिब की तो सन्मति है। सन्मति से सद्बुद्धि, सत्य ज्ञान होता है। तो वे कहते हैं कि मेरी जो सन्मति है तुझे, वो ये है कि सत्य नाम को ग्रहण करो। कल्याण के लिए, अपने कल्याण लक्ष्य को पाने के लिए एकमात्र केवल एक कि तुम सत्य नाम को ग्रहण करो। सत्य नाम क्या है? सत्य नाम, सत्य का नाम केवल सत्य नाम ही हो सकता है। सत्य का कोई पर्याय नहीं है। सत्य तो केवल सत्य है और उसका नाम यदि हो सकता है तो केवल सत्य नाम हो सकता है। सत्य शाश्वत है, सनातन है, उसमें कभी कोई परिवर्तन एवं विकार नहीं होता। वो सदा एक समान रहता है। व्यवहार में सत्य का आचरण, सत्य का व्यवहार, सत्य का भाषण और परमार्थ में जो सत्य वस्तु है वो है अपना आत्मा, अपना परमात्मा, उसकी साधना, वो सत्य है।
तो इस सत्य नाम को ग्रहण करो। सत्य का बहुत गहन गंभीर अर्थ है। ए धर्मदास, सत्य नाम को ग्रहण करो और निज तनु सम प्रिय और न आना। ये मैं तुम्हें बता रहा हूं कि अपना जो तन है, अपना जो शरीर है, जिसको हम जीवन कहते हैं, उसके समान कुछ भी प्रिय नहीं है, वो सर्वाधिक प्रिय है। व्यक्ति जो जीवन भर दौड़ धूप करता है, इसी के लिए तो करता है, इसी के सुख के लिए तो दौड़ता है, सब परिश्रम करता है, सुख साधन जुटाता है, इसलिए कि मेरा जीवन सुखी हो, धन संपन्न हो, इसको सब जगह सम्मान मिले। किंतु ये तुम भली भांति जान लो कि वो तन एक रोज साथ छोड़ देता है, वो जड़ है। ये जो बाहर का तन है ये जड़ है और इसके भीतर सम्राट चेतन स्वरूप है। तो इस बाहर के देह को छूट जाना है, इसको रहना नहीं है, तो इसका भी मोह छोड़ दो। स्त्री का, पुत्र का, परिवार के लोगों का, धन संपत्ति का, और यहां तक कि संसार के प्राणी पदार्थों के साथ अपना जो तन है, अपने शरीर का, सबका मोह छोड़ दो, इनकी आसक्ति का त्याग कर दो। और ए धर्मदास, मेरी सम्मति यह है कि केवल और केवल कल्याण के लिए, अपने आत्मा का उद्धार करने के लिए तुम सदगुरु का सत्य नाम ग्रहण करो।